Hi guys, welcome to study couch. तो अभी रिसेंटली india के द्वारा जो brahmos missile है उसके एक Land Attack version का सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया। तो इसके क्या स्पेसिफिकेशंस होंगे, क्या क्या इसके फीचर्स होंगे, इन सब चीज़ों के बारे में पूरे डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे और उसके साथ साथ जो brahmos missile है उसके भी स्पेसिफिकेशंस के बारे में हम जानेंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो अभी रिसेंटली india के द्वारा जो india का अंडमान निकोबार आइलैंड है वहाँ से जो ब्रह्मोस जो कि एक Supersonic Cruise Missile है उसका जो एक Land Attack version है उसका सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है। ठीक है, इससे एक महीने पहले ही जो brahmos missile का नेवल वर्जन था उसका भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था INS Chennai के द्वारा। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा ब्रह्मोस के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि इसका नाम है जो ब्रह्मोस जो है वो बेसिकली दो रिवर्स के नाम पे, मतलब कि india की जो ब्रह्मपुत्र रिवर है और जो रसिया है उसकी जो रिवर है मॉस्को, उन दोनों के नाम पे इस मिसाइल का नाम रखा गया है ब्रह्मोस, जिसको बेसिकली डिज़ाइन, डेवलप और प्रोड्यूस किया गया ब्रह्मोस एरोस्पेस के द्वारा। जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है ये बेसिकली जैसे india का जो डीआरडीओ है, defence research and development organisation, और रसिया का जो मशीनोस्ट्रोनिया जो है, इन दोनों का एक जॉइंट वेंचर हम इसको बोल सकते हैं जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है, जिसके द्वारा ब्रह्मोस मिसाइल्स को बनाया गया था। और जो ये brahmos missile है बेसिकली एक मीडियम रेंज की Supersonic Cruise Missile है। ठीक है, जिसको कि मतलब जैसे सबमरीन से भी लॉन्च किया जा सकता है, शिप से भी इसको लॉन्च किया जा सकता है, उसके अलावा जैसे एयरक्राफ्ट जो है वहाँ से भी इसको लॉन्च किया जा सकता है और लैंड वगैरह से भी इसको लॉन्च किया जा सकता है। यहाँ पे बेसिकली स्पीड के बेसिस पे जैसे सुपरसोनिक जो है ये brahmos missile, सुपरसोनिक का मतलब यहाँ पे ये हो गया कि जो इसकी स्पीड है वो दो से तीन मैक के इक्वल होगी, और एक मैक जो होता है वो बेसिकली साउंड की स्पीड होती है, तो मतलब साउंड की जो स्पीड है उससे दुगने या तिगने के इक्वल जो सुपरसोनिक मिसाइल्स होती हैं उनकी स्पीड होती है। वहीं पे जैसे सबसोनिक मिसाइल्स होती हैं उनकी स्पीड जो होती है वो वन मैक से कम होती है, मतलब कि अराउंड पॉइंट एट मैक के इक्वल में होती है। और जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स होती हैं उनकी स्पीड जो है वो बेसिकली फाइव मैक, पाँच मैक से भी ज़्यादा होती है। उन मिसाइल्स को Hypersonic Cruise Missile के नाम से जाना जाता है। अब जो brahmos missile है बेसिकली वर्ल्ड की fastest supersonic cruise missile है। ठीक है, जो बेसिकली फायर एंड फॉरगेट के प्रिंसिपल पे ऑपरेट करती है, मतलब कि एक बार अगर इसको लॉन्च कर दिया जाता है तो उसके बाद में इसको कोई और गाइडेंस देने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इस वजह से इसको फायर एंड फॉरगेट का प्रिंसिपल बोला जाता है। और इसकी जो फ्लाइट रेंज है वो अराउंड 290 किलोमीटर, 290 किलोमीटर की इसकी फ्लाइट रेंज है। और india के द्वारा जो इसके नए वर्जन्स लाए गए हैं, जैसे कि अभी Land Attack version है या फिर जो नेवल वर्जन जो लास्ट मंथ में लॉन्च किया गया था सक्सेसफुली, तो इन सारे में बेसिकली जो इसकी फ़्लाइट रेंज जो है उसको काफ़ी बढ़ाया गया है, मतलब कि अराउंड 400 से 600 किलोमीटर के बीच तक इसकी रेंज को बढ़ा दिया गया है। इसका जो हाइपरसोनिक मिसाइल का जो वर्जन है वो अभी अंडर डेवलपमेंट में है। वो अगर उसकी स्पीड की बात करें तो उसकी स्पीड जो होगी वो पाँच मैक से ज़्यादा की स्पीड होगी, मतलब कि साउंड की जो स्पीड है उससे पाँच गुना ज़्यादा की स्पीड होगी। अब यहाँ पे जो नया Land Attack version जो सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया, इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस अगर हम देखें तो नॉर्मली जो brahmos missile है उसकी रेंज जो है 290 किलोमीटर के अराउंड में होती है, बट यहाँ पे इसकी रेंज को एक्सटेंड करके 400 किलोमीटर तक कर दिया गया है और इसकी जो स्पीड होगी उसको मेंटेन किया गया है 2.8 मैक के इक्वल में, मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली जो साउंड की स्पीड है उससे तीन गुनी ज़्यादा इसकी स्पीड होगी। अब बेसिकली यहाँ पे जो ये टेस्ट किया गया है टॉप अटैक कॉन्फ़िगरेशन का टेस्ट है, मतलब इसमें बेसिकली ये होगा कि जैसे अभी जो मिसाइल्स होती हैं उनको नॉर्मली दो तरीके से फायर किया जाता है, या तो उनको डायरेक्ट अटैक मोड से फायर किया जाता है या उनको टॉप अटैक मोड से फायर किया जाता है। टॉप अटैक मोड मतलब जैसे अगर मान लो किसी कोई भी मिसाइल जो है अगर मान लो उसको यहाँ से लॉन्च किया जा रहा है तो वो पहले क्लाइंब करती है और फिर उसके बाद में यहाँ पे अगर कोई टारगेट है तो उसके टॉप में जाके यहाँ पे वो गिरती है। और डायरेक्ट अटैक वाला होता है उसमें बेसिकली लो एल्टीट्यूड पे सीधी फ्लो करती है और डायरेक्ट अटैक करती है टारगेट पे, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके का जो क्लाइंब है ये डायरेक्ट अटैक कॉन्फ़िगरेशन में नहीं होता है। ओके, तो यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो brahmos missile का नया Land Attack version अभी रिसेंटली टेस्ट फायर किया गया है सक्सेसफुली अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में, उसके बारे में। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.